नमस्कार, मैं देवेंद्र प्रसाद, प्रस्तुत हैं दोपहर समाचार। राज्य विधानसभा का बजट सत्र आज सदन में राज्यपाल के अभिभाषण के साथ शुरू हो गया है। राज्यपाल के अभिभाषण में सरकार के वर्ष 2025 तक उत्तराखंड को देश का श्रेष्ठ व सशक्त राज्य बनाने का रोडमैप दिखा। राज्यपाल ने कहा कि विकसित भारत के संकल्प में विकसित उत्तराखंड परिकल्पना नहीं, विश्वास है। राज्यपाल ने कहा कि उत्तराखंड विधानसभा ने राज्य के सभी नागरिकों को समान अधिकार देने वाली समान नागरिक संहिता को पास करके देश का पहला राज्य बना दिया है।
भारत के संकल्प में विकसित उत्तराखंड परिकल्पना नहीं, विश्वास है, संकल्प है। विकसित राज्य की ओर अग्रसर उत्तराखंड के निर्माण में सभी विधानसभा सदस्यों एवं जिला पंचायत, क्षेत्र पंचायत, ग्राम पंचायत, नगर पालिका, नगर निगम के सभी जनप्रतिनिधियों, विशेष रूप से राज्य आंदोलनकारी तथा आम जन जिन्होंने प्रदेश की प्रगति में अहम योगदान दिया है, सभी का हृदय से आभार व्यक्त करता हूँ।
जौनसार बावर सेवानिवृत्त कर्मचारी मंडल द्वारा देहरादून में आयोजित दो दिवसीय जौनसार बावर सांस्कृतिक महोत्सव के समापन अवसर पर मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने आयोजकों को बधाई दी। इस दौरान लोक कलाकारों द्वारा आयोजित लोक नृत्य में भी मुख्यमंत्री शामिल हुए और लोक कलाकारों का उत्साहवर्धन भी किया। इस अवसर पर मुख्यमंत्री ने जौनसार बावर भवन निर्माण के लिए दो करोड़ पचास लाख रुपए देने की घोषणा की। उन्होंने कहा कि इस भवन का उपयोग जरूरतमंद छात्रों के अध्ययन के लिए भी किया जाए। मुख्यमंत्री ने कहा कि उत्तराखंड अध्यात्म और योग की भूमि होने के साथ साथ संस्कृति, साहित्य और कला की भूमि भी है। उत्तराखंड ही नहीं, राष्ट्रीय स्तर पर अगर कहीं पौराणिक लोक संस्कृति को जीवित रखने और संजोए रखने का कार्य प्रमुखता से किया गया है तो वो हमारा जौनसार बावर का क्षेत्र है। उन्होंने कहा कि जौनसार बावर की पौराणिक संस्कृति देश व दुनिया में अपनी अलग पहचान रखती है। मुख्यमंत्री ने जौनसार बावर की संस्कृति की प्रशंसा करते हुए कहा कि ये संस्कृति अनोखी है, इसे बचाए रखने के लिए आवश्यक कदम उठाए जाने के साथ ही प्रतिवर्ष ऐसे महोत्सव का आयोजन किया जाना चाहिए।
मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने सात जनपदों अल्मोड़ा, चंपावत, पिथौरागढ़, उधम सिंह नगर, देहरादून, चमोली और पौड़ी की दुग्ध उत्पादन समिति के नवनियुक्त पदाधिकारियों को शपथ दिलाई। मुख्यमंत्री आवास स्थित मुख्य सेवक सदन में आयोजित इस कार्यक्रम में मुख्यमंत्री ने सभी को शुभकामनाएँ देते हुए उम्मीद जताई कि सभी पदाधिकारी मिलकर उत्तराखंड में न सिर्फ दुग्ध उत्पादन को बढ़ाने की दिशा में काम करेंगे, बल्कि हमारे प्रदेश के गाँव में रहने वाले किसानों और दुग्ध उत्पादकों की समृद्धि भी सुनिश्चित करेंगे। इस अवसर पर पशुपालन एवं दुग्ध विकास मंत्री सौरभ बहुगुणा भी मौजूद थे। मुख्यमंत्री ने कहा कि प्रधानमंत्री ग्रामीण क्षेत्रों के किसानों और पशुपालकों की समृद्धि सुनिश्चित करने के लिए संकल्पित हैं। उनके कुशल नेतृत्व और मार्गदर्शन में राज्य सरकार भी किसानों और पशुपालकों को विभिन्न योजनाओं के माध्यम से समृद्ध, सशक्त और आत्मनिर्भर बनाने की दिशा में कार्य कर रही है। इस अवसर पर पशुपालन एवं दुग्ध विकास मंत्री सौरभ बहुगुणा ने कहा कि पशुपालकों से दूध खरीदने, गोवर्धन योजना के तहत गोबर की खरीद करने अथवा पशुपालन से जुड़े नवाचार को सुदूर अंतिम छोर पर रहने वाले किसानों एवं पशुपालकों तक पहुंचाने का कार्य हो, उत्तराखंड डेयरी फेडरेशन द्वारा इसमें सराहनीय प्रयास किए जा रहे हैं। उन्होंने बताया कि उत्पादकों को और लाभ पहुंचाने के लिए चारधाम यात्रा मार्गों पर आंचल कैफे की शुरुआत की जाएगी, जिससे स्थानीय लोगों को रोजगार भी मिलेगा। उन्होंने कहा कि शीघ्र ही प्रदेश में आंचल का शहद भी लॉन्च किया जाएगा। सचिवालय एथलेटिक्स एंड फिटनेस क्लब के तत्वाधान में नमामि गंगे परियोजना के सहयोग से अखंड रिले मैराथन दौड़ 2024 का आयोजन किया गया। ये मैराथन दौड़ सचिवालय देहरादून से प्रारंभ होकर ऋषिकेश तक आयोजित की गई। इस रिले दौड़ में सचिवालय परिवार की 70 से अधिक महिला एवं पुरुष अधिकारी और कर्मचारियों द्वारा प्रतिभाग किया गया। रिले रेस को संयुक्त सचिव उत्तराखंड शासन एस एस रावत एवं नमामि गंगे की अधिकारियों द्वारा हरी झंडी दिखाकर किया गया। क्लब के अध्यक्ष ललित चंद्र जोशी द्वारा बताया गया कि मैराथन दौड़ का उद्देश्य आम जनमानस को गंगा सफाई, स्वच्छता, पर्यावरण रक्षा और खुद को स्वास्थ्य के प्रति सचेत रखने के लिए किया गया। इसी के साथ अभी तक के समाचार समाप्त हुए। दूरदर्शन समाचारों से जुड़े रहें। मिलते हैं फिर शाम साढ़े छह बजे के बुलेटिन में। नमस्कार।